दोस्तों, किस करने से भी एचआईवी हो सकता है। सुन के आपका दिमाग खराब हो गया होगा एक बार के लिए। आप कुछ लोग बोलेंगे क्या बकवास है, ऐसा हो सकता है क्या, ऐसा नहीं होता है, ये सब बकवास है, ये डॉक्टर को कुछ नहीं आता है, ऐसे कमेंट्स आएंगे मुझे पता है, क्योंकि हेटर्स बिना कुछ लिखे उनको चैन नहीं आता है। तो अभी मैं कारण बताऊंगा वीडियो के अंदर, आप वीडियो पूरा देखिएगा क्यों हो, हो सकता है किस करने से एचआईवी। तो इस चीज को अच्छे से समझिएगा, ठीक है, क्योंकि मैं बहुत ही डीपली बात करने वाला हूं इस मामले में कि कैसे एचआईवी हो सकता है किस करने से। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Manish Sharma और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल आयुर्वेदा किंगडम। दोस्तों, बेसिकली क्या होता है ना कि वैसे नॉर्मली देखा जाए तो आप बहुत सी रिसर्च कहती है कि किस करने से एचआईवी नहीं फैलता है, ठीक है, पर मैं कहता हूं कि कुछ सिचुएशंस ऐसी हैं जहां पे किस करने से भी एचआईवी हो सकता है। वो सिचुएशंस क्या हैं वो आप थोड़ा ध्यान दीजिएगा। फॉर एग्जाम्पल, एक बार मान लीजिए कि आप जिस पर्सन को किस कर रहे हो उसको एचआईवी है, आपको एचआईवी नहीं है, ठीक है, पर इन केस किसी भी कारणवश, क्योंकि बेसिकली क्या होता है ना, जो एचआईवी पर्सन होता है उसके मुंह में छाले होना, ठीक है, या घाव होना, ये एक कॉमन है, ठीक है, ऐसा होता है, या ब्लीडिंग होना, ये होता है, कॉमन है। अभी क्या होता है, एक नॉर्मल पर्सन जब उसको किस करता है, ठीक है, तो ऐसे में कई बार क्या होता है ना कि किस करते करते इंसान भावनाओं में बहकर या एक्साइटमेंट में कहीं, कहीं काट लेता है, या फिर कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको पायरिया होता है, ठीक है, लाइक एक नॉर्मल पर्सन है जिसको एचआईवी नहीं है और उसको पायरिया है, या कहीं पे कटा हुआ है जीभ पे या होठों पे या गाल पे कहीं पे कोई कट लगा हुआ छोटा सा, ठीक है, या कोई ओपन वुंड है, ठीक है, या फिर छाले हो रखे हैं, ठीक है, ऐसी कुछ सिचुएशंस होती हैं। तो ऐसे में क्या होता है ना कि अगर आप किस करते हो तो जो एचआईवी पर्सन है उसके सलाइवा में ब्लड घुला हुआ होता है, ऑलरेडी उसको छाले हो रखे हैं या फिर घाव हो रखा है या फिर कुछ भी पायरिया जैसी कंडीशन होती है एचआईवी पेशेंट्स में, तो ऐसे में उनकी जो सलाइवा है वहां पे ब्लड घुला हुआ आता है, एचआईवी का जो वायरस है उनके साथ में घुला हुआ होता है। और जब हम किस करते हैं तो फोर्सफुली सक, सक होता है, एक तरह सकिंग होती है, ठीक है। तो ऐसे में जो ब्लड है वो आपके ओपन वुंड या फिर जो नॉर्मल पर्सन है उसके ओपन वुंड या फिर अगर उसको पायरिया है या फिर छाले हैं उसके कांटेक्ट में आ जाता है, और ऐसे में जो एचआईवी का जो वायरस है वो ट्रांसमिट होने का खतरा बहुत ज्यादा होता है। तो ये एक कंडीशन है जहां पे किस करने से भी एचआईवी फैल सकता है। मैं सिर्फ और सिर्फ एक एजुकेशनल पर्पज से वीडियो बना रहा हूं, इसको कोई अदर वे में ना लें। तो आप इस चीज का खास ध्यान रखें कि जब भी आप किसी को किस करें तो पहले तो ये जानें कि सामने वाले को एचआईवी है कि नहीं है, और अगर है तो उसका, उसके जो मुंह के अंदर किसी भी तरीके का ओपन वुंड या फिर छाले या फिर पायरिया जैसी कंडीशन ना हो, इस चीज का खास ध्यान रखें। अगर ऐसा है तो दूर रहें, वरना ज़िंदगी आपकी भी खराब हो सकती है। मेरा काम था आपको सावधान करना, बाकी आप समझदार हैं। बाकी वीडियो में अगर कुछ भी अच्छा लगता है तो मेक श्योर लाइक और सब्सक्राइब कर देना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक जानकारी पहुंच सके, क्योंकि आपका एक शेयर किसी की ज़िंदगी बचा सकता है। बाकी ट्रीटमेंट से रिलेटेड कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप, मैं एवरी टाइम हाजिर हूँ, नंबर दे रहा हूँ, स्क्रीन पे चल रहा है, आप कॉल कर सकते हैं। बाकी मैं मिलता हूँ इसी किसी इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।